नमस्ते दोस्तों, आज हम इस वीडियो में चालुक्य राजवंश के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिए दोस्तों, चालुक्य राजवंश है, इसके अलावा भी दक्षिण भारत में अनेक राजवंश थे जिन्होंने भारतीय इतिहास में अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया है, जिनके बारे में हम पढ़ते हैं और जिनसे संबंधित एग्जाम्स में क्वेश्चन भी आते हैं। तो देखिएगा, चालुक्यों के अलावा दक्षिण भारत में अन्य प्रमुख राजवंश कौन कौन थे, कौन कौन से थे, जैसे कि चोल है, चेर है, संगम है, पांड्य है, ठीक है, इनको भी हम लोग पढ़ते हैं, ठीक है। तो देखिएगा, होता क्या है कि जो दक्षिण पथ है उस पर मौर्य साम्राज्य का अधिकार था। तो जब मौर्यों की शक्ति कमजोर हो गई थी और भारत में अनेक प्रदेश मौर्यों की अधीनता से अब मुक्त हो गए थे और वो अब स्वतंत्र स्वतंत्र होने लगे थे। तो क्या होता है कि दक्षिणापथ में सातवाहन वंश ने अपने एक पृथक राज्य की स्थापना की थी और सातवाहनों ने मगध तक अपने साम्राज्य का विस्तार भी किया था। फिर क्या होता है कि जो शक सातवाहन संघर्ष है, इनके कारण सातवाहन वंश भी कमजोर पड़ गया था, ठीक है, और दक्षिण में अनेक नए राजवंशों का उदय होता है, ठीक है। अब क्या होता है कि जो शक सातवाहन वंश में जो संघर्ष हुआ था उसके कारण जो ये आपका सातवाहन वंश है ये कमजोर हो जाता है और दूसरे राजवंश वो उभर कर सामने आते हैं, जिनमें वाकाटक, कदम्ब और पल्लव वंश के नाम भी महत्वपूर्ण है, ठीक है। इन्हीं वंशों में से एक चालुक्य राजवंश भी था जो एक महत्वपूर्ण वंश था, जिसके बारे में इतिहास में काफी कुछ पढ़ा जाता है और एग्जाम में भी कई बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो देखिएगा, जो चालुक्य राजवंश है इसकी मुख्यतः है तीन शाखाएं थी, जैसे कि सबसे पहली जो मूल शाखा है वो है बादामी या वातापी के चालुक्य, और दूसरी शाखा आती है वेंगी के चालुक्य, इन्हें पूर्वी शाखा भी कहा जाता है, और कल्याणी के चालुक्य जिसे पश्चिमी शाखा भी कहा जाता है। तो हम कह सकते हैं कि चालुक्यों की तीन शाखाएं थी, कौन कौन सी? बादामी या वातापी के चालुक्य, वेंगी के चालुक्य और कल्याणी के चालुक्य, ठीक है। तो चलिए पढ़ते हैं हम इन्हीं सब के बारे में डिटेल से। तो देखिए, चालुक्य वंश की तीन शाखाएं थी। क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में कि चालुक्यों की कौन कौन सी शाखाएं थी? बादामी के चालुक्य, वेंगी के चालुक्य और कल्याणी के चालुक्य, ठीक है।
देखिएगा जो बादामी के चालुक्य हैं, ये मूल शाखा थी और जो आपकी वेंगी के चालुक्य ये पूर्वी शाखा थी और कल्याणी के चालुक्य ये पश्चिमी शाखा थी। ठीक है, अब सबसे पहले इनमें से हम पढ़ते हैं बादामी के या वातापी के चालुक्य। देखिएगा जो बादामी के चालुक्य हैं, इनका समय था 543 से सात सौ सत्तावन ईस्वी और इस वंश की स्थापना पुलकेशिन प्रथम ने की थी। ठीक है, और ये जो चालुक्य, ये जो शाखा है ये चालुक्यों की मूल शाखा थी। इस शाखा का जन्म बादामी जो बीजापुर कर्नाटक में हुआ था। बादामी के चालुक्यों के समय में उत्तर में हर्षवर्धन तथा दक्षिण में पल्लव राजवंश का भी शासन था। ठीक है, और जो कीर्तिवर्मन द्वितीय था, जो बादामी का जो शासक था, वह एक अयोग्य चालुक्य शासक था। इसको हराता कौन है? दंती दुर्ग। ठीक है, और राष्ट्रकूट राजवंश की स्थापना करता है। इसके बाद कौन आता है? राष्ट्रकूट राजवंश आता है। अब देखिएगा बादामी के चालुक्यों के बारे में कई बार क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले क्वेश्चन आता है कि भाई बादामी के जो चालुक्य हैं उनकी स्थापना किसने की थी? वो की थी पुलकेशिन प्रथम ने। और कई बार क्या है कि कई जो पुस्तकें हैं उनमें जयसिंह का नाम भी आता है, तो जयसिंह को भी संस्थापक माना गया है। और लेकिन जो मेन शासक था वो था पुलकेशिन प्रथम। ठीक है, और फिर क्या होता है कि इसके जो प्रमुख शासक कौन कौन थे, तो बादामी के चालुक्यों के प्रमुख शासक हैं पुलकेशिन प्रथम, कीर्तिवर्मन, पुलकेशिन सेकंड, विक्रमादित्य, विनयादित्य और विजयादित्य। ठीक है, अब देखिएगा ऐसे भी कई बार पूछ लेते हैं कि जो वातापी के चालुक्य हैं या जो बादामी के चालुक्य हैं उनमें सबसे प्रतापी शासक कौन था? वो था आपका पुलकेशिन सेकंड था। और अब देखिएगा जब प्रतापी शासक पुलकेशिन सेकंड था तो इससे इंपॉर्टेंट बातें भी बनती हैं। तो देखिएगा जो महाकूट स्तंभ लेख है इससे प्रमाणित होता है कि जो पुलकेशिन सेकंड है इसने सुवर्ण एवं अग्निष्टोम यज्ञ संपन्न करवाया था। ठीक है, और इसने क्या करवाया था, एक इंपॉर्टेंट बात यह भी है कि इसने जिनेंद्र का मेंगुती मंदिर भी बनवाया था। ठीक है, और पुलकेशिन सेकंड है इसने हर्षवर्धन को हराया और परमेश्वर की उपाधि धारण की थी और इसने दक्षिण दक्षिणा पथेश्वर की उपाधि भी धारण की थी। ठीक है, अब जो हर्षवर्धन है ये कौन था? पुष्यभूति वंश का था। तो इसको किसने हराया था? पुलकेशिन सेकंड ने और परमेश्वर की उपाधि धारण की थी। इसके साथ साथ पुलकेशिन सेकंड इसने दक्षिणा पथेश्वर की उपाधि भी धारण की थी। ठीक है, अगली जो पुलकेशिन सेकंड के बारे में जो इंपॉर्टेंट बात है वो ये है कि जो पल्लव वंशी नरसिंह वर्मन प्रथम है, इसने पुलकेशिन सेकंड को हराया था और राजधानी बादामी पर अधिकार कर लिया था। और ये कब हुआ था? 642 ईस्वी में। तो पुलकेशिन सेकंड है, इसको पल्लव नरेश नरसिंह वर्मन प्रथम ने हरा दिया था और छह सौ बयालीस ईस्वी में हराया। और इसी युद्ध में क्या होता है, पुलकेशिन सेकंड मारा जाता है और नरसिंह वर्मन ने वातापी कोंड की उपाधि धारण की थी। ठीक है, अब, अब, अब आपके आ, मतलब क्वेश्चन ये आ रहा होगा भाई ये नरसिंह वर्मन कौन आ गया यहाँ पर, तो ये महेंद्र वर्मन फर्स्ट का पुत्र था। तो जो पल्लव शासक महेंद्र वर्मन प्रथम था उसको पुलकेशिन सेकंड ने आक्रमण में हराया था। महेंद्र वर्मन फर्स्ट को पुलकेशिन सेकंड ने हराया था। अब क्या होता है कि जो महेंद्र वर्मन फर्स्ट है इसका पुत्र है नरसिंह वर्मन प्रथम। इसने अपने पिता की पराजय का बदला लिया है किससे? पुलकेशिन सेकंड से। ठीक है, और जो ये आपका नरसिंह वर्मन प्रथम है यह पल्लव वंश का सबसे शक्तिशाली शासक था। हमने पल्लव राजवंश जब आपको पढ़ाया था तो ये बात भी बताई थी। ठीक है, एहोल अभिलेख का संबंध भी पुलकेशिन सेकंड से, ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा जाता है कि जो एहोल अभिलेख है ये कौन से शासक से संबंधित है? यह है आपके वातापी के चालुक्य शासक पुलकेशिन सेकंड से संबंधित। और एहोल अभिलेख है इसका लेखक कौन था? रवि कीर्ति था। ठीक है, अब देखिएगा जो पुलकेशिन सेकंड है इसको अजंता के एक गुहा चित्र में फारसी दूत मंडल को स्वागत करते हुए दिखाया गया है। ठीक है, और वातापी का निर्माणकर्ता कीर्तिवर्मन को माना जाता है। मालवा को जीतने के बाद विनयादित्य ने सकलोत्तर पथनाथ की उपाधि धारण की थी। तो जो मैंने आपको जो इम्पोर्टेंट शासक बताए थे वातापी के, उसमें जो विनयादित्य है इसको सकलोत्तर पथनाथ की इसने उपाधि धारण की थी। ठीक है, फिर क्या होता है कि जो विक्रमादित्य है इसके शासनकाल में दक्षिण में अरबों ने आक्रमण किया था। तो जो मैंने इम्पोर्टेंट शासक बताया था आपको विक्रमादित्य, उसके काल में क्या होता है कि अरबों ने दक्षिण में आक्रमण किया था और इस आक्रमण का सामना विक्रमादित्य के जो भतीजे थे पुलकेशी उसने किया। और पुलकेशिन जो सॉरी पुलकेशी है उसको अरबों पर सफलता प्राप्त करने के उपलक्ष्य में विक्रमादित्य सेकंड ने अवनी जनाश्रय अवनी जनाश्रय की उपाधि प्रदान की थी। विक्रमादित्य सेकंड की प्रथम पत्नी लोक महादेवी थी। इसने पट्टदकल पट्टदकल में विरूपाक्ष महादेव मंदिर तथा उसकी दूसरी पत्नी थी त्रैलोक्य देवी, उसने त्रिलोकेश्वर मंदिर का निर्माण करवाया था। ठीक है, अब क्या था कि जो वातापी के चालुक्य उनका अंतिम शासक था कीर्तिवर्मन सेकंड और इसका सामंत था दंती दुर्ग। तो जो कीर्तिवर्मन सेकंड है ये इसको दंती दुर्ग जो था सामंत उसने हराया दंती दुर्ग ने और राष्ट्रकूट राजवंश की स्थापना की थी। तो ये था आपका बादामी अर्थात वातापी के चालुक्य। ठीक है, इससे संबंधित इंपॉर्टेंट बातें हमने आपको यहाँ पे बताई हैं। अब चालुक्यों की अगली शाखा आती है वेंगी के चालुक्य। तो जो वेंगी के चालुक्य हैं ये प्राचीन राज्य आधुनिक जो आंध्र प्रदेश की कृष्णा तथा गोदावरी नदियों के बीच ये वेंगी का प्राचीन राज्य है, ये स्थित था। वेंगी की पहचान गोदावरी जिले में स्थित पेड़ वेंगी नामक स्थान से की जाती है। वातापी के प्रसिद्ध चालुक्य शासक पुलकेशिन सेकंड ने इसे जीतकर अपने छोटे भाई विष्णुवर्धन को यहाँ का उपराजा बनाया था। तो जो पुलकेशिन सेकंड जो अपन पहले पढ़ चुके हैं वातापी के शासकों में, उसने क्या किया, वातापी को जीता और फिर वहां पर अपने भाई को, अपने छोटे भाई विष्णुवर्धन को वहां का उपराजा बनाया था। कालांतर में उसी ने यहाँ पर, किसने, विष्णुवर्धन ने यहाँ पर एक स्वतंत्र चालुक्य वंश की स्थापना की जिसे पूर्वी चालुक्य वंश कहा जाता है। जल्दी ही यह एक स्वतंत्र राज्य बन गया तथा विष्णुवर्धन ने वेंगी के पूर्वी चालुक्य वंश की स्थापना की। ठीक है, अतः हम कह सकते हैं कि वेंगी के चालुक्य वंश का संस्थापक कौन था, विष्णुवर्धन था। तो पुलकेशिन जो सेकंड था वह वातापी का सर्वाधिक शक्तिशाली शासक था, हम आपको पहले बता चुके हैं और कई बार क्वेश्चन पूछ भी लेते हैं। और विष्णुवर्धन उसी का भाई था। विष्णुवर्धन की पत्नी का नाम आयना महादेवी था। विजयवाड़ा के जैन मंदिरों का निर्माण विष्णुवर्धन ने करवाया था और इनकी राजधानी वेंगी थी जो आंध्र प्रदेश में थी। तो वेंगी के चालुक्यों की राजधानी वेंगी थी। और जो वेंगी के चालुक्य हैं उनके प्रमुख शासक कौन कौन से थे जिनके बारे में हम आगे आपको डिटेल से बताएंगे। जयसिंह प्रथम है, इंद्रवर्धन है, विष्णुवर्धन सेकंड है, जयसिंह द्वितीय है और विष्णुवर्धन थर्ड है। इनमें जो सबसे शक्तिशाली शासक था वह विजयादित्य थर्ड था और इसका सेनापति था पंडरंग। ठीक है, तो वेंगी के चालुक्यों में सबसे शक्तिशाली शासक विजयादित्य थर्ड था। वातापी के चालुक्यों में सबसे शक्तिशाली शासक पुलकेशिन सेकंड था। और अब क्या होता है कि कई बार उत्तराधिकार के प्रश्न पर ये राज्य राष्ट्रकूटों, चोलों तथा कल्याणी के चालुक्यों के बीच विवाद का कारण बना, ठीक है। मतलब भाई जो आगे जो राष्ट्रकूट है, चोल है, कल्याणी है, वो भी मतलब वेंगी को लेने के लिए लड़ाई करते रहते थे, ठीक है। अब देखिएगा अगली चालुक्यों की शाखा आती है कल्याणी के चालुक्य। अब देखिए होता क्या है कि दक्षिण भारत के इतिहास में चोलों की बात ही चालुक्यों का बादामी वंश भी प्रसिद्ध था, ठीक है। लेकिन राष्ट्रकूटों के उत्थान के बाद लगभग दो शताब्दियों तक चालुक्य इतिहास की मुख्य धारा से क्या करते हैं कि लुप्त हो जाते हैं। सन नौ सौ तिहत्तर चौहत्तर में चालुक्य तैल सेकंड ने राष्ट्रकूटों को अपदस्थ करके एक नवीन राजवंश की स्थापना की थी और वो राजवंश कौन सा था? कल्याणी के चालुक्य। अतः हम कह सकते हैं कि जो कल्याणी के चालुक्य वंश है इसकी स्थापना तैलप सेकंड ने की थी और इनकी राजधानी कहाँ कहाँ पर थी? कल्याणी थी। तो प्रारंभ में तो इनकी राजधानी मान्यखेत थी, लेकिन जो सोमेश्वर प्रथम था उसने कल्याणी से हटाकर, सॉरी, मान्यखेत से राजधानी हटाकर कल्याणी कर दी थी और ये कल्याणी कहाँ था? कर्नाटक में था, ठीक है। अब देखिए जो हम पहले भी आपको हमने बताया था राष्ट्रकूट शासक हमने पढ़े थे, उस टाइम भी हमने आपको बताया था कि तैलप द्वितीय ने राष्ट्रकूट शासक कर्क को हराकर कल्याणी के चालुक्य वंश की स्थापना की थी, ठीक है। और कल्याणी के चालुक्य शासकों के जो प्रमुख शासक हैं वो कौन कौन थे? तैलप प्रथम, Tailapa second, Vikramaditya, Jaisingh, Someshwar, Someshwar second, Vikramaditya fourth, Someshwar third, Tailapa third, ठीक है। और जो कल्याणी के चालुक्य हैं इनमें सबसे प्रतापी जो शासक था वो था विक्रमादित्य फोर्थ। अब देखिए जो सबसे शक्तिशाली शासक होता है उसके बारे में कई बातें भी होती है, इसीलिए तो वो शक्तिशाली बनता है और एग्जाम में भी उसके बारे में ही पूछी जाती हैं। तो देखिएगा जो विक्रमादित्य फोर्थ है इसके दरबार में दो प्रसिद्ध विद्वान कौन कौन रहते थे? विल्हण और विज्ञानेश्वर। विज्ञानेश्वर ने मिताक्षरा की रचना की और विल्हण ने विक्रमांक देवचरित की रचना की। विक्रमांक देवचरित में हमें किसके बारे में पता चलता है? विक्रमादित्य चतुर्थ के बारे में, ठीक है। और अंत में क्या होता है कि जो तैलप से थर्ड है इसके समय में चालुक्यों के अनेक प्रांतों में आंतरिक विद्रोह फैल गए थे और स्थिति ऐसी स्थिति का लाभ उठाकर चालुक्यों के जो सामंत थे कलचुरी वंशीय विजल, उसने क्या किया कि ग्यारह सौ छप्पन ईस्वी में कल्याण, कल्याणी पर अधिकार कर लिया और अपने वंश कलचुरी वंश की स्थापना की थी। ठीक है, तो ये था आपका चालुक्य वंश। चालुक्य वंश के बारे में हमने आपको इस वीडियो में संक्षिप्त रूप से जानकारी दी है, जो एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। आगे के वीडियो में हम आपको कल्याणी सॉरी चालुक्यों के बारे में अलग-अलग शाखाओं के बारे में विस्तार से, अलग-अलग शासकों के बारे में विस्तार से बताएंगे। तो बने रहें YouTube channel IndiaOldDays पे।